अगर आपकी ओपो ये 520-20 नगर आप चला रहे हैं और उसमें OTG ओन करने आपको नहीं आ रहा है समझेना है कि OTG इसमें ओन है आउप है तो आप उस OTG को कैसे ओन करते हैं ओपो ये 520-20 मोबाइल में ठीक है कि बहुत थारा मोबाई पता जिसमें OTG ले ले लेता है लेकिन इसमें आउन करना परता है OTG तब जाकर कि लेता है ओपो स्थार को मкольणけど है अ मैं यहाँ पे अपने मुवाइल पे आ गया हूं ठीक है और अपने मुवाइल पे आने के बाद जैसे यहाँ पे आप सेटिंग्स पे किली किजिएगा तो सेटिंग्स पे किली करने के बाद आपके सामने इस तरह का पूरा सेटिंग्स ओपन हो जाएगा ठीक है सेटिंग सोपेन होने के बाद सिंपल सी इसमें आपको नीचे की तरफ आना है यहाँ पर देखना है आपको जैसा कि आप यह देख रहा है यहां स्याव है यहां से नीचे की तरप से सबसे नीचे एगर है यह जो है इदिस्नल से पाइब सींपल चाहि को ओड़ार कर देना है तो इस तरह का आपके सामनेու इंटरफेस होगा ठिघा सब से निचे आपको आना से ग्रबंट तरह से स्क्रोल करके और यहां पर सब से नीचे आप देख सकते हैं पर पर यहões कि यह आभी झिक सकते हैं कि यह माद protect को एक करने के लिए किसले आपको कर देना है च numeric फरें अनलों हो चुका है तो इस तरह सो एक Macron कीबोर्ड मोर्फो मांत्रा जो कुछ भी अगर हम इस पर डिवाइस अपकरनेट करते हैं तो यह एटोमेटिक ले लेगा ठीक है अगर जब तक इसको आप अज़ा नहीं किजेगा इनेबल इस तरह से तो यह जो है आपका नहीं ले पाएगा कुछ भी अगर इस तरह से नहीं ह जो कुछ भी है लगाना है और नहीं तो आपको सबसे पहले अन कर लिजिए गा तब लगाजिएगा नहीं तो आप चाहिए तो डिवाइस कोनेट करके तब भी आप ओटीजी अन कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से आप ओटीजी को आन कर सकते हैं ओपो यह 52020 मोवाइल में